हाल ही में दिल्ली के Central Park में चौथा दिल्ली अंतराश्य फिल्म समारों का दमाकेदार तरीके से उदगाटन किया गया जिसमें दिल्ली के उपमुक्यों मंत्रीशी मनीश सिसोधिया जी चीफ गेस्ट बनके शामिल हुए दिल्ली अंतराश्य फिल्म समारों की स्पेशल गेस्ट जैफलीन फिर्नांडेस भी उद्गाटन समारों में शामिल हुई इस समारों में उनकी पहली इंग्लिश फिल्म डेफिनिशन ओफ फियर शामिल होने जा रही है और उनके अलावा फिल्मकार दिगमांशुदूलिया, सुदीर मिश्रा, रेल्टी टीवी स्टार आशुतोष कौशिक और देश विदेश के काफी कलाकार और फिल्मकार शामिल थे और इस बव्विसमारों को देखने के लिए लोगों का ताता लगा रहा इन ही कलाकारों और फिल्मकारों के बीच अनिल कुमार एक ऐसे फिल्मकार है जिन्होंने सत्य गटना पर आदारित शिर्मी फिल्म का निर्देशन किया है और जब वागजब की टीम ने उनसे बात की और पूछा कि आपकी फिल्म में ऐसा क्या खास है जो दिल्ली अंतराश्रे फिल्म समारों में शामिल की गई है तो उन्होंने कहा की थी ऐसा लगा कि इस घटना को सोशेल मीडिया ने इस देश में उसे कुछ फ्लेश में नहीं लाया शिर्मी को नयाय तो नहीं मिल सका मुझे ऐसा लगा कि मैं इस पर कुछ तुवे बनाऊ बना के इस देश के सामने उसे प्रेजेंट करूँ समारो के दौरान उप मुख्य मंत्री जी को और फिल्मकार सुधीर मिश्रा जी को एक सुन्दर एवाज से पुरस्कृत किया गया श्री राम पाचा जी के द्वारा समारो की उद्गोश्रा की गई इस फिल्म समारो में जो लोग हमारे साथ जुड़े इंडियमची जब से फिल्म समारो शुरू हुआ हर कदम उसने हमारे साथ मिलाकर रखा अंधर प्रदेश सरकार श्री और जी जो मुख्य में तोरी है उनका उनके साथ जो उनकी टीम है जो मेरे साथ बैठी हुई है या मेरे सामने बैठी हुई है देशबंदू के सदस्य सभी का बहुत शुक्रियादा करता हूं और उम्मीद करता हूं कि इस साल जो फिल्में हम दिखाएं इस साल जो हम काम करें दोसो उनीस मिल में हम 69 कंट्रीज की दिखा रहे हैं सबसे जादा इस बार हमारे इस फेस्टिवल में डेलिकेट शामिल हुए हैं करीब एक सो पचास इसराइल इस फेस्टिवल का कंट्री पार्टनर है रश्या जिसे हम विशिश रूप से फोकस कर रहे हैं और मोजांबिक ज यहां आई हैं मोजांबिक से स्पेशली आई हैं स्वेतलाना और श्रिलंका जो पिछले तीनों सालों से जिनके यहां से बहुत शांदार फिल्म हैं हमें यहां रिसीव हुई हैं और इस साल भी भवतारणा एक जो फिल्म है वो हम दिखा रहे हैं जो बहुत ही अधूत कुस संब्काति यहां पर फिल्म भी फिल्म की क्लोजिंग फिल्म है युट्यू रिडले स्कॉच जिनकी जीरो फिल्म है है शॉर्ट वह घ्ट फिल्म हैं और ऐसी खु बड़ी फिल्म हमें इस फेस्टिब्स नहीं रिय करतें दें और vallahi खोसाइक इनकी आर्शम हैं तो तक टें भी है हमारी जूरी ने आज तक भारती एक खंड में जिन फिल्मों को अवाड किया और जो पहली बार सिर्फ दिल्ली फिल्म फेस्टिवल ने दिखाई गई उन सभी को उसी साल नेशनल अवाड मिला ये हमारे इस फेस्टिवल की सबसे बड़ी कामियाबी है कि हम कम से कम वो दिखा रहे हैं हमारी जूरी वो चुन रही है जिसे दुनिया स्विकार करती है जिसे दुनिया भर का सिनेमा मानता है और जानता है और दिल्ली इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ये पहला फेस्टिवल है जो भारत में किसी शहर के नाम से हो रहा है और इतनी सारे चीजों प्रशंसा करके यह कहने की कोशिश करना हूँ, कि आपको मरवशाथ दीजिये, नहीं! जिस सरह से एक आम आजमी अच उबरकर सामने आया है, ये फीस्तिवल भी उसी तरह से एक आम आजमी का आपका फेस्टिवल है और सबसे मेरी अपील है कि इसे सपोर्ट करें और इसे दुनिया का एक भैत्रिन फिल्म फेस्टिव बनाने में हमारी मत्री बहुत शुक्राइब और उप मुख्यो मंत्री जी के द्वारा इस समालों की ओपनिंग की हुए इस सरकार में लिस्टों की जरूरत नहीं है बिना रिस्टे के भी देखो मंत्री आ जाते हैं बिना जान पहचान के भी देखो मंत्री आ जाते हैं मैं पार्चा जी की बाद से बिल्कुल सहमत नहीं हूँ क्योंकि आप रिष्टे को पहँचान नहीं पाए मेरा रिष्टा तो दिल्ली से है जो पीछे बैठी है और उस दिल्ली के लिए आप जो कुछ करेंगे मैं हर उस जगे खड़ा होंगा और मैं ही नहीं मेरी पूरी सरकार दो मिनिस्टर्स हम यहां पे हैं हमारे चीफ मिनिस्टर दिल्ली के लिए हमारा रिष्टा दिल्ली से और हमारी सारी जान पहचान दिल्ली से उस जान पहचान का आप इस्तेमाल करें आपको कोई कभी प्रोब्रम ने आएगा दिल्ली वालों के लिए आप कुछ करें दिल्ली वालों के लिए आप जो करेंगे आपका पूरा फिल्म फेस्टिवल जो करेगा आपकी पूरी टीम जो करेगी हम उसमें पूरी तरह साथ हैं आज भी है और आगे भी रहेंगे लेकिन मेरा मानना है कि फिल्मों के एक अलग मुझे लगता है फिल्म कारों को भी अपनी बूमी का समझनी पड़ेगी हम सिर्फ मरोरंजन के लिए फिल्में बनाए हम सिर्फ कमर्शिल गेन के लिए फिल्में बनाए ऐसा नहीं हो सकता आज पैरिश से लेके दुनिया के हर कौने से धमाकों के अवायरे सुनाई दे रही है आज हिंदुस्तान जैसे मुल्क में धर्म और जातियों के बीच हेट्रेट दिखाई दे रही है दुनिया में जो कुछ हो रहा है उसको रोकने के लिए बहुत स्ट्रॉंग वर्ड्स में मेसेज देने की जिम्मेदारी फिल्मकारों की भी है आर्टिस्ट की भी है उसको भी निवाने की जरूत है और ऐसी फिल्मों को जो समाज को बदलने में समाज के अंदर जो अगर कहीं बुराईयां बढ़ रही हैं तो उन बुराईयों को रोकने में अपनी भूमी का निवाएं मुझे लगता है जमाना हमेशा याद रखता है इसलिए मैं उम्मीद करूँगा कि आपके केटलोग को पलेट राथा उसमें कई फिल्म मुझे ऐसी दिखाई दी है इसके लिए बहुत-बधाई के पात्र हैं और एक और फिर से मैं आपका बहुत शुक्रिया उदा करता हूँ कि आपने मुझे हाँ इस फिल्म फेस्टिबल का उद्गाटन करने के लिए बुलाया आप आगे भी जो कारिक्टरम दिल्ली के लिए करेंगे वे अर्ड़ी बीदियो थैंक्यू वेरी मच्च आए ओफिसियली ओपन द फोर्थ टैली फिल्म फेस्टिबल अपने कुछ शब जनता के साथ शेर्ड़ी तो लोगों ने उन्हें चारों और से गेड लिया और सभी उनकी फोटोस खीचने लगे लेकिन काफी कोशिशों के बाद जब लोगों को हटाया गया तब जैकली ने अपने कुछ शब जनता के साथ शेर्ड़ी इस समारों की खास बात ये रही कि दिली के उपमुक्य मंत्री मनीश सिसोधिया जी समारों में सही समय पर पहुचे ये तो सिर्फ दिली अंतराश्री फिल्म समारों की शुरुआत थी अब तो ये देखना है कि आने वाले दिनों में इस समारों में और क्या दमाके होते हैं इस समारों की लेटेस्ट अबडेट के लिए वागजब को सब्सक्राइब कीजिए बॉलीवोड की लेटेस्ट और खट्टी मीठी बातों को जानने के लिए आप वागजब.com पर लॉग आउन कर सकते हैं आप हमें फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं